Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं रैमको सीमेंट के बारे में। द ramco cement currently हम डेली चार्ट पर हैं और फिलहाल देखेंगे एक अच्छा ब्रेकआउट आपको देखने के लिए मिल रहा है। करीब 880 के समथिंग का लेवल है। यहाँ से अगर आप देखोगे तो 2024 फरवरी के आसपास का टाइम था। कंप्लीटली एक अच्छा सेलिंग आया, शार्प सेलिंग। फिर यहाँ पर एक रिवर्सल आता है, मतलब एक बाउंस आता है, फिर स्टॉक सेलिंग के लिए जाता है, देन अगेन एक बाउंस करके सेलिंग आता है, लेकिन अपने लास्ट लो को ब्रेक करके, मतलब यहाँ पर एक ट्रैप मोमेंटम बनाया इसने और फिर एक शार्प रिवर्सल आया, अपने प्रीवियस हाई तक गया, फिर वहां से एक सेलिंग आता है, ब्रेकआउट लेवल को रिटेस्ट करता है और अभी अगर आप देखोगे तो एक अच्छा रिकवरी हमें देखने के लिए मिल रहा है। प्रॉपर हायर हाई का फॉर्मेशन ये बना रहा है, अपने लोस को डिफेंड कर रहा है। अगर आप देखोगे ओवरऑल यहाँ पर, यहाँ पर हो गया, अभी यहाँ पर अगर आप देखोगे सेम लेवल बनाया हुआ है, तो एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पर बन सकता है और एक ही लेवल को करीब दो या तीन बार ऑलरेडी रिटेस्ट कर चुका है, तो ये लेवल अभी आपको ब्रेकआउट होता हुआ दिख सकता है। फिलहाल मोमेंटम थोड़ा सा कम है, तो वीक मोमेंटम अगर रहता है इस टाइप का तो जनरली इसके बाद एक बड़ा कैंडल बन जाता है अगर मार्केट को निकलना है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा कि बड़े कैंडल के साथ मूव कर सकता है। तो अगर आप ऐसा सोचेंगे कि वहां पर आपको कोई कंफर्मेशन बहुत ज़्यादा मिलेगा तो जनरली इस टाइप के मोमेंटम में नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखनी, याद रखिएगा, डायरेक्टली ही बाइंग करना पड़ेगा आपको अगर एंट्री लेना है तो। तो यहाँ से अगर आप एक रेंज लगाओगे ना तो ये आपका टारगेट बनने वाला है और यही आपका अगला ब्रेकआउट बनने वाला है, ठीक है। तो ये आपका टारगेट भी बनेगा, साथ में ये नेक्स्ट आपका ब्रेकआउट भी बनने वाला है, जो कि करीब 1020 का लेवल होगा। तो फिलहाल शॉर्ट टर्म में हम ऑलमोस्ट करंट लेवल से प्लान कर सकते हैं। अगर एक अच्छा कंफर्मेशन यहाँ पर हमें मिलता है, कंफर्मेशन का मतलब है एक अच्छा मोमेंटम का कंफर्मेशन हमें मिल जाए, मोमेंटम का कंफर्मेशन ना कि ओवरऑल प्राइस का कंफर्मेशन, ठीक है। मतलब डायरेक्टली बड़ा गैप अप नहीं हो रहा है, बड़ा गैप डाउन नहीं हो रहा है, नॉर्मल मूव के साथ आपको अगर इंट्राडे स्ट्रेंथ दिख रहा है वहां पर तो हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट स्टॉप लॉस पर भी काम चल जाएगा। मैक्सिमम ट्राई करना है तो साढ़े चार, साढ़े पाँच परसेंट का स्टॉप लॉस रखना, ये एक रेंज बना लेना है यहाँ पर, ठीक है, इस टाइप का। तो यहाँ पर इस टाइप का कुछ एक रेंज बनाकर ट्राई करना कि उस रेंज में आपका स्टॉप लॉस रहे और देन आप उसको कंटिन्यू कर सकते हो। तो ये साढ़े चार, पाँच परसेंट के आसपास का रिस्क रहेगा। टोटल अगर टॉप तक भी जाते हो तो one is to three point four बने, मतलब ऑलमोस्ट वन is to four के आसपास का टारगेट बनेगा आपका, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके, तो ये आपका टारगेट होगा। अगर इसका हम क्रॉस करते हैं इसको लेवल को, जो कि करीब थाउजेंड से थाउजेंड ट्वेंटी का लेवल होने वाला है, तो यहाँ से फिर आपको करीब ग्यारह सौ, बारह सौ, पंद्रह सौ तक का टारगेट बहुत आसानी से दिख सकता है, जिसमें ग्यारह सौ का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। उसके ऊपर जाते हैं तो करीब पंद्रह सोलह सौ तक का टारगेट आपको ये आसानी से दे सकता है। तो ये शॉर्ट टर्म से मिड टर्म के लिए चेंज हो जाएगा वहां पर अगर ये डायरेक्टली जाता है। फिलहाल शॉर्ट टर्म के लिए अच्छा दिख रहा है तो आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हो। शॉर्ट टर्म में एक अच्छा मोमेंटम यहाँ पर बन सकता है। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.